Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, यहाँ पर तीन तीन ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है Group-D के रिगार्डिंग। देखो, काफ़ी सारे स्टूडेंट परेशान थे कि एडमिट कार्ड कब आएगा और हमारे जोन का पीईटी शेड्यूल कब आएगा। तो तीन यहाँ पर अपडेट आई है, तीनों अपडेट आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और एडमिट कार्ड के साथ किस तरह का डिक्लेरेशन फॉर्म आ रहा है, एडमिट कार्ड भी डाउनलोड होने स्टार्ट हो चुके हैं, एक और Official Notice यहाँ पर आया है। तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। मेक श्योर कि आप वीडियो कंप्लीट देखें और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो फ्रेंड्स, जो सबसे पहला अपडेट है वेस्टर्न रेलवे अहमदाबाद की तरफ से, आपको ये नोटिफिकेशन मेरे टेलीग्राम के ग्रुप में मिल जाएंगे। आ, सबसे पहले तो आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। देखो, वेस्टर्न रेलवे की तरफ से आज ही का अपडेट है। सबसे पहले नीचे डेट देख लो, 3/1/2023 की डेट है। और यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है, आ, सीधा सीधा मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा शॉर्ट में। पहले पॉइंट में इन्होंने बोला है कि जो पीईटी शेड्यूल है, यानी कि जो पीईटी के लिए कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए हैं, उनका 10 तारीख से लेकर 21 तारीख तक जो है पीईटी होना है। फर्स्ट पॉइंट में ये बात इन्होंने मेंशन की है और 14 तारीख को नहीं है, बाकी सभी डेट्स पर आपका पीईटी होना है, ठीक है। आगे इन्होंने क्या बोला है यहाँ पर, आ, एक लिंक इन्होंने यहाँ पे दिया है, इस लिंक पे जाके आपके जो एडमिट कार्ड है आ, वो डाउनलोड होंगे। यहाँ पर लिखा है link to download call letter is given below, यानी कि जो लिंक है यहाँ से आपके एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड होंगे। सेकंड पॉइंट में समझो, all candidate are advise to read carefully all the instructions. देखो यहाँ पर एक इंस्ट्रक्शंस भी ऐड किए गए हैं, मैं भी आगे आपको दिखाऊंगा, तो वो आपको अच्छे से रीड करने हैं। थर्ड पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर समझ लो, PET of candidate who remain absent on the schedule day will be conducted on the last date of PET. देखो, जिन लोगों का पीईटी किसी कारण से वेस्टर्न रेलवे अहमदाबाद में मिस हो जाएगा, 21 तारीख को उनका पीईटी होगा। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग जानबूझकर एब्सेंट हो जाएंगे, ये पॉइंट समझना। उनका पीईटी यहाँ पर दोबारा होगा, लेकिन अगर आप एक वैलिड रीजन दे पाएंगे, एक जेन्युइन रीजन वहां पे आप शो कर पाएंगे, तभी आपका 21 तारीख को दोबारा से पीईटी लिया जाएगा, ठीक है। तो ये सोच के एब्सेंट मत हो जाना कि जिनका छूटेगा उनका 21 में दोबारा हो जाएगा, ये सिर्फ एक जेन्युइन रीजन के बाद ही होगा, ठीक है। लेकिन ये अच्छी बात है कि चलो जिनका कुछ जेन्युइन रीजन के कारण पीईटी छूट जाएगा उनका दोबारा से ये लोग ले रहे हैं, ठीक है। आगे इन्होंने क्या बोला है, पांचवा पॉइंट देखो, फिफ्थ पॉइंट में साफ साफ लिखा हुआ है, all candidates are required to bring their original Aadhaar card without which they will not be allowed for PET. देखो यहां पर ना आपको कोई स्कैन कॉपी नहीं ले जानी है आधार कार्ड की, अपना ओरिजिनल आधार कार्ड लेके जाना है, उसी के साथ आपकी एंट्री होगी, क्योंकि आपका आधार बेस्ड ऑथेंटिकेशन वहां पे होने वाला है। मैंने कुछ दिन पहले भी आपको एक वीडियो में बताया था। तो आधार कार्ड बिल्कुल मैंडेटरी है, अपना आधार कार्ड साथ में एक दो आईडी एक्स्ट्रा भी लेके जाना, ठीक है। तो ये आपका नोटिस आया है वेस्टर्न रेलवे मुंबई की तरफ से, ये मैंने अपने टेलीग्राम में दे दिया है। अब चलो दूसरा नोटिस भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर जो अपडेट है ये भुवनेश्वर की तरफ से है, ये नोटिस भी आज ही का है। डेट मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 3/1/2023 आज ही का डेट का नोटिस है। और यहाँ पर क्या बोला गया है देखो, सबसे पहले तो इन्होंने बोला है कि जो भुवनेश्वर जोन है इनके जो पीईटी होने हैं वो 10 तारीख से 12 तारीख तक होने हैं, ठीक है ना। यहाँ पर इस वाली लाइन में आपको देखने मिल जाएगा, 10 तारीख से 12 तारीख तक पीईटी होने हैं। यहाँ पर भी ये बात साफ साफ लिखी गई है कि candidates are required to bring their original Aadhaar card आपको लेके जाना है। Therefore candidates are required to bring the following documents. अब आधार कार्ड तो आपको लेके ही जाना है, उसके साथ में क्या-क्या डॉक्यूमेंट ले जाने हैं वो भी इन्होंने बताए हैं। सबसे पहले ओरिजिनल आधार कार्ड, ठीक है ना, कोई फोटोकॉपी स्कैन कॉपी नहीं चलेगी, driving licence, PAN card, passport etcetera. लेकिन आधार कार्ड आपको बिल्कुल लेके जाना है, साथ में आप लोग ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड वगैरह लेके जाइए। पीईटी का जो कॉल लेटर आपका निकलेगा वो कॉल लेटर का प्रिंट आउट करा के आपको ले जाना है, ब्लैक एंड व्हाइट या फिर कलर कोई भी आप ले जा सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। नंबर तीन पर duly filled and sign declaration form. अब एक आपको डिक्लेरेशन फॉर्म भी ले जाना है, अभी आगे मैं दिखाऊंगा वो फॉर्मेट कहां से मिलेगा। नंबर चार पर आपको दो फोटो लेके जाने हैं, same as which was uploaded in the application form. देखो बहुत दिन पहले ना मैंने एक वीडियो में ये बात बोल दी थी कि आपको सेम फोटो रिक्वायर्ड होता है, उस टाइम पर लोगों को पता नहीं था, ठीक है ना, मतलब स्टूडेंट को ये बात पता नहीं थी, काफी क्रिटिसाइज किया उस टाइम पर कि सेम फोटो नहीं मांगता है, लेकिन यहाँ पर साफ साफ ये बात लिखी है कि सेम फोटो जो फॉर्म में अपलोड किया है वही आपको लेके जाना है, ठीक है। अब बहुत सारे स्टूडेंट के पास वो फोटो नहीं होगा, ये बात गारंटी है, तो आपको इसमें परेशान बिल्कुल नहीं होना है। अगर आपके पास अपने फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो कलर्ड में है तो वहां से भी आप फोटो बनवा सकते हैं, या अगर आपके पास पीडीएफ है अपने एप्लीकेशन फॉर्म का उससे आप बनवा सकते हैं फोटो। अगर किसी भी कंडीशन में आपके पास वो फोटो नहीं है तो अपना लेटेस्ट फोटो लेके जाना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि फोटो के कारण आपको पीईटी से बाहर कर देंगे, लेकिन कोशिश करो, ठीक है ना, मैं फिर से बोल रहा हूं कि कोशिश करो कि वही फोटो मिल जाए तो बहुत बेटर है। और ये बात मैंने बहुत दिन पहले, लगभग एक डेढ़ साल पहले मैंने ये बात स्टूडेंट को बोल दी थी, ठीक है। साथ में उन्होंने यहाँ पर लिंक भी दे दिया, इस लिंक पे जाके आपको जो है, एडमिट कार्ड अपने डाउनलोड करने हैं। अब देखो ये डिक्लेरेशन फॉर्म आपको प्रिंट आउट कराना है, ये भी मैं अपने, अ, टेलीग्राम में दे देता हूँ, वहां से आपको जो है इसका प्रिंट आउट करा लेना है। ये बेसिकली सेल्फ डिक्लेरेशन है आपकी फिटनेस का, ठीक है। इस पर इन्होंने क्या लिखा है, अपना नाम लिखना है, रोल नंबर लिखना है, father name, exam name, exam date, exam time, और यहाँ पे आपको सिग्नेचर करने हैं। ये आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म हो जाएगा फिटनेस का, ये आपको साथ में लेके जाना है। मतलब कि भुवनेश्वर में आपको क्या क्या लेके जाना है, देखो आधार कार्ड, साथ में एक एक्स्ट्रा आईडी, दूसरा आपका, आ, कॉल लेटर यानी कि जो आपका एडमिट कार्ड है वो लेके जाना है, तीसरा आपको सेम फोटो लेके जानी है दो, और चौथा ये डिक्लेरेशन लेके जाना है, ठीक है। ये दूसरा अपडेट था। अब चलो तीसरे अपडेट की तरफ हम लोग चलते हैं। और तीसरा यहाँ पर अपडेट है कि मैं जो आपको पीईटी के इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिखा रहा हूँ, एडमिट कार्ड के साथ ये इंस्ट्रक्शंस वैसे आपको देखने को मिलेंगे। अब देखो यहाँ पर ना बहुत सारी बातें इन्होंने बताई हैं, मैं सारी पढ़ के सुनाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ये मैं टेलीग्राम में दे दे रहा हूँ, वहाँ जाकर आप लोग इसको पढ़ लेना। बाकी सिक्स पॉइंट यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लगा, काफ़ी लोग पूछते हैं कि सर, अ, अंदर जो है क्या क्या चीज़ें ले जा सकते हैं, तो उन्होंने एक बात यहाँ पर सिक्स पॉइंट में साफ साफ लिखी है, इसको पढ़ना चाहिए। हाँ देखो, bag, pen, pencil, electronic gadget जैसे सेलफोन, कैमरा, टाइमर, रिकॉर्डर आदि आ, को, आ, पीईटी स्थल के अंदर ले जाने की अनुमति नहीं है, यानी कि वॉच वगैरह आप कुछ भी नहीं ले जा सकते हैं। और ऐसे ही इन्होंने बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिए हैं कि अंदर कोई टॉयलेट की सुविधा नहीं होगी, ठीक है। बाकी आप इसको पढ़ लेना और उसके साथ सेल्फ डिक्लेरेशन भी यहाँ पर दिया गया है। तो ये मैं टेलीग्राम में दे दे रहा हूँ। तो तीन अपडेट आए थे, मैंने आपको दे दिए हैं। बाकी के अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।